Hi friend, this is Asim from Campus Law Center, Faculty of Law, University of Delhi. Today I would like to discuss landmark case of Indian Contract Act 1872 which is mentioned in our case mat. Case का नाम है Nawab Khwaja Muhammad Khan versus Nawab Husaini Begum. ये 1910 का केस है। तो चलिए अब इस केस के फैक्ट, इशू और जजमेंट पे आते हैं। इस केस में लड़की के पिता और उसके ससुर के बीच में एक एग्रीमेंट बनता है और उस एग्रीमेंट के तहत शादी के बाद लड़की को पर मंथ 500 जो है खर्च ए पानदान जो है वो दिया जाएगा और इसके एवज में कुछ इमूवेबल प्रॉपर्टी को भी स्पेसिफिकली चार्ज किया जाता है ताकि उस पेमेंट को दिया जा सके और उस एक्सपेंस को उठाया जा सके। लेकिन जब लड़की की शादी हो जाती है तो लड़की को खर्च ए पानदान जो है वो नहीं मिलता है, इसलिए लड़की जो है वो सूट फाइल करती है recovery of arrears of annuity के लिए, यानी कि खर्च ए पानदान के तहत जो 500 पर मंथ उसे मिलना चाहिए था जो उसे अब नहीं मिल रहा है, तो उसके लिए लड़की जो है कोर्ट ऑफ लॉ जाती है। अब ये भी जान लीजिए कि खर्च ए पानदान क्या होता है। तो मुस्लिम रीति रिवाजों के अनुसार निकाह के बाद पत्नी को पति द्वारा एक धनराशि दी जाती है जिसका खर्च वह अपनी इच्छा से कर सकती है, इसे ही खर्च ए पानदान कहते हैं। जब मामला कोर्ट में जाता है तो कोर्ट कहती है कि इस केस में जो लड़की है यानी कि वाइफ, भले ही इस कॉन्ट्रैक्ट या फिर एग्रीमेंट की पार्टी नहीं है, फिर भी वो इंटाइटल है इस एग्रीमेंट को इन्फोर्स करने के लिए और इस क्लेम को लेने के लिए, क्योंकि ये जो कॉन्ट्रैक्ट या फिर एग्रीमेंट बना था वो उसके बेनिफिट के लिए बना था और साथ ही सर्टेन इमूवेबल प्रॉपर्टी भी जो है स्पेसिफिकली चार्ज किया गया था इस अलाउंस के लिए। कोर्ट आगे कहती है कि मोहम्मदन में ऐसा होता है कि जो मैरिज होता है वो एक तरह का कॉन्ट्रैक्ट होता है माइनर्स के लिए, जो उसके पेरेंट्स या फिर गार्जियन जो है वो करते हैं उसके ससुराल वालों के साथ। तो इस केस में अगर हम कॉमन लॉ डॉक्ट्रिन जैसे कि प्रिविटी रूल अगर अप्लाई करते हैं इस तरह के एग्रीमेंट या फिर अरेंजमेंट में, तो इससे क्या होगा, बहुत ज़्यादा इनजस्टिस हो जाएगा उस माइनर गर्ल के लिए। इसलिए फैमिली अरेंजमेंट में प्रिविटी रूल या फिर कॉमन लॉ डॉक्ट्रिन जो है वो अप्लाई नहीं होगा। और फाइनली कोर्ट जो है प्रेजेंट केस में इस लड़की को यानी कि वाइफ को खर्च ए पानदान देने के लिए उसके ससुराल वालों को ऑर्डर करती है। तो इस केस के फैक्ट, इशू, जजमेंट यही है। आई होप कि आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और अगर आपको इस केस का पीडीएफ चाहिए तो WhatsApp नंबर कमेंट बॉक्स और साथ ही साथ इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, आप मैसेज करके पीडीएफ अवेल कर सकते हैं। Thank you so much.